पहला आदिस हां बाय हाथ में दो डी छोड़कर जो एलिडी लगी एलिडी के बगल में एक रितिक नाम का बालक बैठा हुआ है आजाए हाँ साट पहने हुए पीले रंका बस्तर पहने हुए आजाए जंडी लिए हुए है दो जंडी उसके पास होगी हाथ में हाथ में दो जंडी होगी और नाम रितिक हो जबा आजाए ये आपकी अर्जी स्विकार है है जन्डी है हाँ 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 you come here my dear थोड़ा जल्दी आ जाईएगा राम साधू जी अंगला देश करो गुरू जी राम माताओं में से अरजी सुईकार हुई है माताओं में से भी लास्ट से अरजी सुईकार हुई है गुरू जी की पिरना अनुशार दो माताओं की अरजी एक माता की तीसरी बाली डी में सुजाता नाम की माता जी की अरजी स्वीकार हुई है और दूसरी अर्जी लास्ट में से रस्मी नाम की बहेंजी की अर्जी स्वीकार हुई है जो हाँ सूट पहने आस्मानी कलर का और डी में बैठी आजाईए आप हाथ खड़ा करो जल्दी हाँ जल्दी आईए अपना अर्जी भी लेकर आईएगा चौथी अर्जी राम साधू जी ओ साधू जी ओ साधू जी ये दूसरी डी में बिने नाम के दादा जी भाईया जी बिने बिने नाम के भाईया जी की अर्जी दूसरी डी में स्वीकार हुई है आजाओ आपकी अर्जी सुईकार है पांचमा छटमा राम साधू जी आते जाने दो रोकना नहीं बस अपने पास चमड़े का बेल्ट चमड़े का पर्स ऐसा कोई भी सामान नजदीक नहीं लाना है वो सब वहीं आपको रखना है और सिधा आपको मंच पर राम राम जबते हुए राम साधू जी साधू जी एक रास्ते की अर्जी है जो गुरू जी ने बड़ी करपा कर दी वो ठीक सुन ली रोड पर एक बहन जी गो मुखी लेकर जाप कर रही है पेड के नीचे और कपड़ा बिचा करके बैठी है आजाईए आपकी अर्जी सुईकार है और रोड पर ही कार के पास एक और भाईया जिनका नाम बबलू है दुकान के पास कार रखी कार के पास बबलू नाम के भाईया खड़े हैं और उन्होंने घर पर भी आज अर्जी लगाई थी और आज उनके घर से भी कहा था कि जाओ आज तुम्हारी अर्जी लग जाएगी तो जाओ तुम्हारी अर्जी स्विकार है तुम भी आजाओ राम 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 साधू जी साधू जी दौन हाथ उठा के बोलो बागेश्वर प으भार्धाम की सन्यासी बाबा की अपने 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 मताई बाप की माताओं की एक और अरजी मौहिनी नाम की बहन जी की अरजी ये LED के पास मौहिनी नाम की बेहन जी बराजमान है, आजाइए, आपकी अर्जी स्वीकार है, चलिए, पहला नमबर भेजो तब तक, जो भी आये हो पहले, हाँ, खड़े होते जाएं, यहीं खड़े होते जाएं, जी, जी, हाँ, जी बेहन, जी बेहन, आजाइए, उनको आने देना, आँ भाई सा ठीके, आओ, जी बेहन, जी जंडी इने दे दू, पंड़ेजी, नजदीक आओ, माइक लो, परचया तो माइक से दो, कहां से हो, नांगला इदिल्ली, नांगली मुंटका, अचाही है इदिल्ली में पढ़ता है, हेग, क्या नम, निटिम, अचाह, हमने बुलाया था क्या, आप सपने में थे, एंच सपने में ही ते ने podcast जाया थे, ay we अपने में दिखाया था मूंभी को कि गुरु जी पर्चा बना रहे है और मैं श्कूट्यभी जा रहा हूं, यार हम जिन्दहाज मी हैं हम कह सपने में मैं नहीं नहीं मैं स्कूटी में स्कूटी में स्कूटी में पहली बार आए यहां परचे अर्चे तुमने लिखवाया हमने तुम्हारा पूरा डिटेल का बोलो क्या बात आप पिता जी का नाम क्या है आप माइक लेलो पहले तो पढ़े लिखे कितने हो बार मी आप पढ़ लेते हो यहां आपने किसी को बिसाइल लिखवाया तो नहीं किसी को बताया तो नहीं मुर्ख तो नहीं बन रहे हो आप मानते हो कोई पहले से परचा लिख सकता है आओ नजदीक हम बताते हैं है आशीरवाद के नईयाँ आप विबाय कामना लेकर आए हैं लब विबाय करना चाहते हैं राधका नाम की लड़की से आपका लब चल रहा है बोलिए नमबर दो घर में कलेश रहता है आई के सोत नहीं यहां पड़ते जाईए आपके पिता का नाम ओम प्रकास है मा स्वस्त रहेगी आज से ही कृपा होगी तुमाओ लबेरिया सक्सेस्फुल है बराबर अब रो ना जोड़ा से आओ तुम जाओ कह दिया बागेश्वर हमें ना भूल जाईओ के तुम भूल जाओ हमें तुम नहीं था दूसरी अर्जी ठोक दे लिगे तुमने ये भी कहा था कि हमारी अर्जी भी लगेगी और तुमारी बात भी हुई आज 12.40 पर हुई तुमारी बात हाँ यार तुम बेफिजूली की बात हैं हमें बता रहे चलिए हमने भी लिखा ये मंत्र है तीन माला करनी 12.40 पर रात्त्री को बात हुई थी और आपने अपने उन से होभी वाली पतनी से हैं कहा था कि अर्जी लग जाएगी वो भी परचे पर आया है पर तुमारी अर्जी क्यों लगी ये सुनो हम तो खुद बिस्मय में हैं कि इतने बीमार लोग बैठे और गुरू जी ने उनकी सुनी नहीं ये आगी को लगो हम को दिया गुरू जी का कहना है कि आपने अपने घर पर भी अर्जी लगाई और बीच में आपने प्रन लिया था कि अगर हमें प्राप्त नहीं हुई तो हम अपने प्राणांत कर लेंगे और अगर बाला जी ने नहीं सुनी तो प्राणांत कर लेंगे और हन्मान जी के आप भक्त हैं और लगातार हन्मान जी के मंदर में एक अई अर्जी ठोकी कि इलू इलू सक्सेस्फुल हो जाए तो तुम्हारी सृद्धा ना घट जाए इसलिए अरजी लग गई जाओ जय जय हो जय जीवन भर ये मंत्र है उसी मैं परचाव ध्यान से पढ़ लिया कोई संदे है वहां से भभूती ले लो जाओ ये मता जी को दे दे यो आशिरवाद बिजवाद